आपने कभी गौर किया हो तो फ्रिज के दरवाजों में चुंबक लगा होता है। क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों होता है? चलिए आज हम आपको बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, welcome to F M news. दोस्तों, आपने F M news को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डेली न्यूज़ के साथ साथ बहुत सी जानकारियां भी देते हैं। दोस्तों, आज आपको बताने जा रहे हैं फ्रिज के दरवाजे पर चुंबक क्यों लगी होती है। क्या आपको पता है कि पहले जमाने में फ्रिज के दरवाजों में कुंडी लगी होती थी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसकी वजह क्या है? अगर आपने कभी इस बारे में नहीं सोचा तो आपको बता दें कि इसके पीछे काफी बड़ी वजह है। आपने पुरानी फिल्मों में देखा होगा कि उस समय फ्रिज के दरवाजों पर कुंडी लगी होती थी, लेकिन उस समय कई बच्चों द्वारा खुद को फ्रिज में बंद करने के मामले सामने आने लगे थे। बच्चे दरवाजा बंद हो जाने की वजह से अंदर लॉक हो जाते थे और उनकी दम घुटने से मौत भी हो जाती थी। ऐसे कई मामले सामने आने के बाद अमेरिका में उन्नीस सौ छप्पन refrigerator सेफ्टी एक्ट पास किया गया, जिसमें इस बात का जिक्र किया गया कि फ्रिज ऐसे बनाए जाने चाहिए जिसके बाद उन्हें आसानी से अंदर की तरफ से खोला जा सके। ऐसा ही एक्ट कुछ दिनों बाद कैलिफोर्निया में भी पास किया गया था। इसके पीछे कारण ये था कि अगर बच्चे अंदर बंद भी हो जाते हैं तो वो खुद से बाहर निकल सके। इसके बाद फ्रिज के दरवाजों में मैग्नेटिक स्ट्रिप लगाई जाने लगी। इससे एयरप्रूफ सील होने के साथ दरवाजे आसानी से खोले जाने लगे। इसे टेस्ट करने के लिए उस समय फ्रिज के अंदर बच्चों को बंद कर उनसे दरवाजे खुलाए गए थे। दोस्तों, है ना ये कमाल की बात? शायद आपका इस बात पर ध्यान भी नहीं गया हो। चलिए अब इस बात का वीडियो शेयर करके सबको बताएं। दोस्तों, न्यूज़ अपडेट के साथ साथ ऐसी जानकारियों के लिए F M news को सब्सक्राइब कर लें। Stay connected, stay updated. Thanks for watching this video.